hello everyone, आज की इस वीडियो में मैं आपको अलंकार बताने वाला हूँ। कौन कौन सा अलंकार? रूपक अलंकार, यमक अलंकार, अनुप्रास अलंकार। और इतने आसान तरीके से हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि आप कंफ्यूज नहीं होंगे और आपको लिख के आएंगे, ये भी कंफर्म है, लिख के आएंगे एग्जाम में आप अच्छे से। तो देखिएगा, रूपक अलंकार, यमक अलंकार, अनुप्रास अलंकार, सभी को मैं बहुत बेहतरीन तरीके से बताने वाला हूँ, देखिएगा ध्यान से। और एक चीज, एक उदाहरण नहीं, दो दो उदाहरण बताऊंगा, दो से ज्यादा ही हो जाएगा, कम नहीं होगा। क्लियर है? ठीक है। अब देखिए रूपक अलंकार क्या होता है। उपमेय में उपमान का जहां भेद रहित आरोप होता है, यानी कि एक दूसरे पे जब आरोप होता है, एक दूसरे पे क्या होता है, जब जैसे तुलना किया जाता है या आरोप लगाया जाता है या तुलना किया जाता है एक दूसरे से। जैसे अभी कहते हैं ना कि आपके जो पड़ोसी है शर्मा जी का लड़का इतना तेज है और तुम इतना धीम हो, शर्मा जी का लड़का इतना परसेंट पाया और तुम इतना कम पाया, यानी कि एक दूसरे से कंपेयर किया जाता है। अक्सर गांव के पेरेंट ये करते हैं, शर्मा जी का लड़का इतना तेज है और तू इतना कम क्यों है, तो ये कंपेयर किया जाता है, ये रूपक अलंकार एक प्रकार से। तो उपमान में उपमान का जहां भेद हो, रहित आरोप होता है, वहां क्या होता है, रूपक अलंकार। जैसे चरण कमल बंदो हर्राई, देखिए इसमें किससे किया गया है, चरण को यानी कि पैर को किससे, कमल द्वारा वंदना किया गया है। किसके कमल द्वारा, किसके चरण द्वारा, किसके चरण, हरि के, संग हरि के, ठीक है। तो चरण कमल बंदो हरि राई, एक तो एग्जाम्पल ये हो गया। दूसरा देख लीजिए, मन सागर, दूसरा क्या है, मन सागर मनसा लहरी, मन सागर मनसा लहरी, बूढ़े बहे अनेक, बूढ़े बहे अनेक, ये भी एक है। तो उपमेय में उपमान का जहां भेद रहित आरोप होता है वहां क्या होता है, रूपक अलंकार। दूसरा है यमक अलंकार। जब कविता में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आए, लेकिन उसका जो अर्थ होता है, जो उसका मीनिंग होता है, वह भिन्न भिन्न हो। समझ आ गया? कोई भी चीज आप कोई भी डिफिनेशन ले सकते हैं, बस यही याद रखिएगा कि जो आप कह रहे हैं, जो आप पढ़ रहे हैं, जो आप परिभाषा दे रहे हैं, जो उदाहरण दे रहे हैं आप, वह कई बार हो लेकिन उसका अर्थ क्या हो, अलग अलग हो। जैसे देखिए, जब कविता में एक ही शब्द दो या दो से अधिक बार आ जाए, कितनी बार, दो से अधिक बार आ जाए, बार आए तो उनका अर्थ हर बार भिन्न हो तो उसे यमक अलंकार कहते हैं। जैसे कनक कनक ते सौ गुनी, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता, मादकता अधिकाय।
कनक कनक ते सौ गुने मादकता अधिकाय, या खाए बौराए जग, या खाए बौराए जग, या खाए बौराए जग, वा पाए बौराए, वा वा क्या है, या खाए बौराए जग, वा पाए बौराए। अब देखिए जरा, कनक कनक इसमें दो बार आ गया, एक बार कनक का मतलब धतूरा हो गया, एक बार कनक का मतलब क्या हो गया, सोना हो गया। कनक का हिंदी में मतलब होता है सोना भी होता है और धतूरा भी होता है। तो कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिका, या खाए बौराए जग वा पाए बौर। देखिए कनक कनक दो बार आ गया है, लेकिन दोनों का अर्थ क्या है, अलग अलग है, भिन्न भिन्न है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा। अब देख लेते हैं फटाक से अनुप्रास अलंकार। जब एक ही वर्ड या अक्षर बार बार आए तो यहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक है, क्या होता है यहाँ, अनुप्रास अलंकार होता है। एक ही वर्ड बार बार आए। देखिए जैसे तरन, तनुजा, देखिए ता कितनी बार आ गया, दो बार आ गया। तट, तमाल, देखिए कितनी बार आ रहा है, तरन, तनुजा, तट, तमाल, तरुवर, बहुछाय। इसमें क्या है, जब एक ही वर्ड या अक्षर बार बार आए तो यहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। तो I hope समझे होंगे, तरन, तनुजा, तट, तमाल, तरुवर, बहुछाय। उम्मीद करता हूँ समझे होंगे। प्लीज इसको लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते रहे वीडियो, बहुत बहुत धन्यवाद।